सकते हैं, फ्यूचर बना सकते हैं, किस तरह से आप कामयाब हो सकते हैं और किस तरह से सफल हो सकते हैं। आज इन्हीं सब चीज़ों के बारे में बात करते हैं, इन्हीं सब चीज़ों के बारे में समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले बात करूँ तो आज के समय में सबसे बड़ी परेशानी है कैरियर बनाना। कैरियर बनाना यानी लोगों के लिए रोजगार। रोजगार बहुत ही बड़ी समस्या है। रोजगार में कैसे लोगों को सफलता दिलाया जाए, कैसे रोजगार पा सके आप, कैसे आप अपने आप को सफल बना सके, ये सारी चीज़ें बात करते हैं। कुछ पहले समस्याओं के बारे में बात कर लेते हैं। आज के समय में सबसे बड़ी परेशानी है रोजगार। सबसे बड़ी समस्या है रोजगार, क्योंकि आज के समय में ना बहुत सारे लोग बेरोजगार होते जा रहे हैं। गली कहीं भी देखिए, गांव शहर से लेकर के किसी भी गलियों या कस्बों तक सारे लोग बेरोजगार पड़े हुए हैं, क्योंकि बहुत सारी ऐसी दिक्कतें आ चुकी हैं ना, जिन दिक्कतों का सामना बेरोजगारी से किया जा रहा है। बेरोजगारी को बहुत सारी तरह से बहुत जगहों पे आप सभी को बेरोजगार बनाया जा रहा है। और भी बात करूँ तो जैसे आज के समय में जो भी युवा है, छात्र छात्रा हैं, चाहे जो भी पढ़े लिखे युवा हैं, उनको कैरियर बनाने में, नौकरी पाने के लिए बहुत सारी समस्या झेलनी पड़ती है। आज के समय में तो वैकेंसी आती ही नहीं। अगर वैकेंसी आती है तो दस हज़ार की वैकेंसी है ना, वहाँ पर दस लाख फार्म जमा होते हैं, कभी कभी तो करोड़ों फार्म जमा हो जाते हैं, फिर उसमें से वैकेंसी में तो सेलेक्ट होने वाले कुछ हज़ार लोग ही सेलेक्ट होते हैं ना। तो ये सबसे बड़ी समस्या है करियर बनाने के क्षेत्र में। और भी बात करूँ तो जैसे देखा जाए कि आज के समय में ना बहुत सारी ऐसी समस्या आ चुकी है, बहुत सारी ऐसी मतलब परेशानियां आ चुकी है, जैसे कि लोगों को समस्या जैसे ये हो गई कि आज के समय की बात करूं तो लोगों को लोगों को बहुत सारी बहुत सारे लोग बेरोजगार हो गए हैं, क्योंकि ऐसी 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 सिचुएशनें आ चुकी है ना कि इसमें लोगों को बेरोजगारी का सामना करना पड़ा है। बहुत सारे लोग परेशान हैं, आने वाले समय में भी परेशान हो सकते हैं, और भी समय में परेशान हो सकते हैं, और भी परेशानी चल रही है। तो इन परेशानियों से कैसे समाधान पा सकते हैं, इन समस्याओं से कैसे समाधान पा सकते हैं, इसके लिए भी हम बात करेंगे, इसके लिए भी इसके लिए भी आगे बता दूँ। और भी बात करूँ तो ऐसे ऐसे सिस्टम, ऐसी ऐसी टेक्नोलॉजी, ऐसी ऐसी व्यवस्था आ गई है जहाँ पर लोगों को कम से कम लोगों को लगा करके उस टेक्नोलॉजी के माध्यम से, उस सिस्टम के माध्यम से, वहाँ उस व्यवस्था के माध्यम से लोगों को अपनी इनकम को बढ़ाने का जरिया मिल जा रहा है, अपने इनकम को करने का जरिया मिल जा रहा है। जहाँ की बात करूँ ऐसे अगर अगर टेक्नोलॉजी की बात करूँ तो ऐसे आज के समय में ऐसी ऐसी टेक्नोलॉजी आ गई है, जैसे कि बात करूँ डिजिटल की बात करूँ तो डिजिटल में देखिए ऑनलाइन सेलिंग हो चुकी है, ऑनलाइन शॉपिंग हो चुकी है, ऑनलाइन परचेजिंग हो चुकी है, ऑनलाइन क्लासेस हो चुके हैं, ऑनलाइन जो भी व्यवस्था है ऑनलाइन हो चुका है। यहाँ पर जो लोगों को एक माध्यम था ना, लोगों को काम करने का एक जरिया था ना, ये जरिया खत्म हो चुका है, जिसके वजह से लोग आज बेरोजगार होते जा रहे हैं। सिस्टम काम कर रहे हैं, टेक्नोलॉजी काम कर रही है और सिस्टम के माध्यम से वो आदमी लोग काम करने को कमती होती जा कमते होते जा रहे हैं, क्योंकि सिस्टम काम करता है तो आदमी कम हो जाता है। जैसे एग्जांपल के बारे में बात एक और एग्जांपल देता हूँ आपको कि आज के समय अगर मशीन गड्ढा खोदना होता था तो पहले आदमी खोदते थे, वहाँ पर पंद्रह बीस लोग लगते थे, लेकिन आज के समय में एक सिस्टम आ चुका है, उस सिस्टम से अगर उस मशीन से अगर हम गड्ढा खोदते हैं तो वहाँ पर कम लोग लग जाते हैं। वहाँ से एक ही एक ही एक ड्राइवर एक मशीन के और एक आदमी की वजह से वो गड्ढे को खोद दिया जाता है, जिससे कि वह सिस्टम से आसानी से कर दिया गया, वहाँ पे लोग बेरोजगार हो गए। और भी बात करूँ जैसे कि और भी देखा जाए तो एक और सिस्टम की जैसे बात करूँ तो आज व्यवस्था, जिनके पास पैसा है वो अपनी व्यवस्था लगाते हैं, वो अपनी मतलब अपने पैसे को किसी व्यवस्थित रूप से लगाते हैं, किसी शेयर बाज़ार में लगाते हैं, किसी कंपनी में लगा देते हैं, किसी शेयर मार्केट में लगा देते हैं, किसी और जगहों पर लगा जाते हैं जहाँ पे वहाँ पे पैसा उनके लिए काम करता है, उनको काम नहीं करना पड़ता है। तो ये एक सिस्टम आ गई है, एक ऐसी सिस्टमेटिक आ गई है, एक ऐसी व्यवस्था है जिन व्यवस्थाओं के माध्यम से तमाम लोगों की रोज़गार जा रही है, तमाम लोगों वहाँ पे बेरोज़गारी की सामना कर रहे हैं और भी लोग इस सिस्टम की वजह से, इस माध्यम की वजह से आगे बढ़ रहे हैं और लोगों की बेरोज़गारी बढ़ती जा रही है। तो ये सारी व्यवस्थाएँ हैं। और भी बात करूँ तो ऐसे पढ़ाई लिखाई करने के बावजूद भी जो लोग हैं पैसे की किल्लत की वजह से, किसी और भी पारिवारिक पारिवारिक परेशानी की वजह से, तमाम ऐसी व्यवस्थाएं हैं जहां पर उन परेशानियों की वजह से लोग परेशान होते जा रहे हैं। और भी ऐसी तरह की परेशानियां आने वाली है और भी आ ही रही हैं। देख ही रहे हैं कि दिन पे दिन सर हर चीज़ बदल रहा है। अगर आप बदलने की कोशिश नहीं करते हैं तो सिस्टम आपको बदल देता है, आपको समय बदल देता है, वक्त बदल देता है। तो समय के हिसाब से आपको ढलना चाहिए, समय के हिसाब से आपको बदलना चाहिए। अगर बदल गए तो आपको, आपके लिए फ़ायदा है, अगर नहीं बदले तो आपके लिए ही बेकार है, आपके लिए मुसीबत खड़ा हो सकता है आने वाले समय में। तो ये हमारी एक समस्या है। आगे बात करूंगा कि कैसे इस समस्याओं से सॉल्यूशन पा सकते हैं, किससे इस, इस समस्याओं से समाधान पा सकते हैं और किस तरह से आप बेहतर बन सकते हैं, किस तरह से कामयाब हो सकते हैं, किस तरह से अपना कैरियर बना सकते हैं, ये सारी चीज़ों के बारे में बात करते हैं अगले वीडियो में। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले बार एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।